वह नियम क्या है? वह नियम में सबसे पहला नियम है आपकी डाइट का ब्रेकफास्ट। अगर आप ध्यान देखें इस ब्रेकफास्ट को तो इसमें चार प्रकार के फ्रूट्स को ऐड किया गया, क्योंकि फ्रूट्स के अंदर फ्रक्टोज है जो आपके लिवर को एक्टिवेट करता है और उसको डाइजेशन में मदद करता है, क्योंकि अगर लिवर एक्टिवेट होगा वह प्रोटीन को पचाने में या ब्रेक करने में मदद करेगा। तो हम देख पा रहे हैं इसके अंदर सेब है, केला है, अनार है, पपीता है, ये हमने फ्रूट्स में रखा हुआ है हमारे पेशेंट्स को देने के लिए। ये कैसे दिया जाए? अगर हम वेट के अकॉर्डिंगली देखें या भूख के अकॉर्डिंगली देखें। अगर भूख के अकॉर्डिंगली देखें तो जितना वो खा सके नाश्ते में पेट भर के खा सकता है किडनी का पेशेंट। लेकिन अगर वो डायबिटीज या हाइपरटेंशन का पेशेंट है तो उसको उसके वजन के अकॉर्डिंगली, अगर 70 किलो वजन है तो 700 ग्राम के अकॉर्डिंगली उसको भोजन ग्रहण करना चाहिए। छोड़ना क्या क्या है? गेहूं, चावल, दूध से बनी चीजें, मांस, घी, क्योंकि ये सारा अनाज आचार्य चरक और भाव प्रकाश निघंटु जो ayurveda की सबसे पुरानी किताबें हैं उनमें साफ शब्दों में लिखा कि मेटाबॉलिक डिसऑर्डर, यानी आपके लिवर का कोई भी डिसऑर्डर है, चाहे वो डायबिटीज हो, हाइपरटेंशन हो, इनडाइजेशन हो, उसके अलावा थायराइड हो, आपकी बॉडी में कोई भी मेटाबॉलिक डिसऑर्डर पैदा हो रहा है तो आपको ये जो अनाज है उसमें आठ गुना भारी जो भारी है वो है गेहूं और चावल। सबसे पहले इसका त्याग करना है। गेहूं चावल से आठ गुना भारी है दूध, दूध से बनी चीजें, उसका त्याग करना है। उनसे भारी है मांस और उससे भारी है घी। यानी आज से आपके भोजन के अंदर आप क्या करेंगे कि आप जब नाश्ता कर लें और जब भोजन की बारी आए तो ग्रहण करें ऐसा सलाद जिसमें हो टमाटर, जिसमें हो खीरा, प्याज, चुकंदर और इस प्रकार नींबू को छिड़क दें। ये भोजन अगर आप लेते हैं, प्राकृतिक भोजन, तो आपका लिवर कामयाब रूप से कार्य करना शुरू कर देगा। और इसका बेनिफिट क्या होगा? इससे बेनिफिट ये होगा कि आपके लिवर के ऊपर जो प्रेशर है वह कम हो जाएगा, आपका डाइजेशन इंप्रूव होगा और उससे आपकी किडनी के ऊपर जो लोड जा रहा है वह लोड कम हो जाएगा। जब बात आती है कि अब हम अनाज में क्या खाएंगे, बिल्कुल जब अनाज की बात आए तो मिलेट्स। डॉक्टर खादर वली जो मिलेट्स मैन ऑफ इंडिया है, उन्होंने बताया कि मिलेट्स का प्रयोग करने से मेटाबॉलिक डिसऑर्डर्स रिवर्स होते हैं। यानी किडनी जो डैमेज में जा रही है वो डैमेज में रुक जाएगी, किडनी अपना कार्य करना शुरू कर देगी, फिर से किडनी एक्टिवेट हो जाएगी। तो।
ज्वार, बाजरा, जो गेहूं के अलावा और अनाज हैं, ताकत भी पूरी मिलती है, क्षमता भी पूरी मिलती है, लेकिन ये डिफिकल्ट टू डाइजेस्ट नहीं है, इजी टू डाइजेस्ट है और इजीली डाइजेस्टेबल फॉर्म में करना शुरू कर देते हैं। तो आप चावल अगर खाना चाहें तो सांवे का चावल खाएं, नॉर्मल चावल आपको नहीं खाना, क्योंकि जो ताज़ा चावल होता है वो पचने में ज़्यादा समय लेता है। तो अभी तो हमने चर्चा करी कि आपको भोजन में क्या ग्रहण करना है।
अगर आपके पास है टीपीए एवं हेल्थ इंश्योरेंस कार्ड तो आपका इलाज होगा मुफ्त। यदि आपके पास इनमें से कोई भी कार्ड नहीं है तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अधिक जानकारी के लिए कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कीजिए और हमारे हॉस्पिटल और क्लिनिक में होने वाले कैंप और ऑफर के बारे में जानिए।